चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं एक नया वीडियो के साथ, जो कि है अगर आप लोग यूज़ कर रहे हो Kyocera Taskalfa one eight double zero printer, तो अगर आप लोग कुछ दिन के लिए इसको यूज़ नहीं कर रहे हो या इसमें Paper Jaam ho raha hai तो Paper Jam का सॉल्यूशन क्या है, चलिए आज देख लेते हैं। तो ट्रे को हम यहाँ से खोल लेंगे। ट्रे खोलने के बाद आप लोग देख लीजिए यहाँ पे हम एक पेपर देंगे। तो यहाँ पे जो हमारा प्रिंटर है वो रेडी हो गया प्रिंट करने के लिए। तो हमने कुछ ए फोर साइज़ पेपर एक तो दे दिया है और उसके बाद हम यहाँ पे पेपर सेटिंग में जा कर के इसका जो ए फोर साइज़ है, ए फोर साइज़ में इसको सिलेक्ट कर लेंगे और इसको थोड़ा जो डेंसिटी है इसका थोड़ा हम बढ़ा देंगे और उसके बाद हम प्रिंट करने के लिए कोशिश करते हैं। तो आप लोग लाइव देख लीजिए जो Paper Jaam होता है कैसे जाम होता है और उसका सॉल्यूशन क्या है दोस्तों। तो यहाँ पे रेडी हो गया और यहाँ पे हमने स्टार्ट बटन प्रेस कर दिया है। तो कुछ दिन हम ये जो Kyocera Taskalfa one eight double zero printer है इसको यूज़ नहीं किया था, लेकिन ये जो पेपर है पहले बार ये पेपर ले लिया अंदर पे। तो नेक्स्ट टाइम हम फिर से ट्राई करने वाले हैं। तो आप लोग देख लीजिए यहाँ पे हम नेक्स्ट टाइम ट्राई करने वाले हैं। जो हमारा पेपर है वो पेपर लगा दिया और इसके बाद हमने स्टार्ट बटन जो है स्टार्ट बटन प्रेस कर दिया। तो एक पेज हमको यहाँ पर लगाना है, एक पेज यहाँ पर हमने लगा दिया है, इसको हम जेरोक्स करेंगे। तो यहाँ पे हम प्रेस कर दिया स्टार्ट बटन। तो स्टार्ट बटन प्रेस करने के बाद ये जो पेपर है तो यहाँ पे रुक गया है दोस्तों। आप लोग देख लीजिए यहाँ पे रेड लाइट जो है वो ब्लिंक कर रहा है, यानी कि Paper Jam का प्रॉब्लम आ गया है दोस्तों। तब आप लोग परेशान मत हो जाइए, पेपर ज़्यादा अंदर भी जाएगा तब भी आप लोग ऐसे इसको निकाल लीजिए। अगर आपका पेपर अंदर चला गया तो भी आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हम सिंपल सा प्रोसेस आप लोगों को एक बता देते हैं दोस्तों, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं, ऑटोमेटिक पेपर अंदर ले जाएगा। इसको थोड़ा प्रेशर देके ऐसे आप लोग इसको खोल लीजिए। अगर पेपर अंदर जाम हो रहा है तो आसानी से आप लोग निकाल सकते हो। जाम नहीं हुआ तो एक बार खोल के इसको बंद कर दीजिए। आप लोग, हम कुछ भी प्रेस नहीं करेंगे, आप लोग लाइव देख लीजिए। यहाँ पे ये जो पेपर है ये ऑटोमेटिक अंदर जाएगा दोस्तों। तो आप लोग खुद देख लीजिए यहाँ पे जो ये पेपर है ये ऑटोमेटिक अंदर जा रहा है, हम कुछ भी प्रेस नहीं किया था दोस्तों। और यहाँ पे जो ग्रीन लाइट है वो ग्रीन लाइट ब्लिंक करने लगा है दोस्तों। तो यही है जो Paper Jam का सॉल्यूशन। तो आप लोग ऑलरेडी देख चुके हो कि कैसे इसको ठीक करना है, ज़्यादा परेशान होने की कोई बात नहीं है दोस्तों। और Kyocera Taskalfa one eight double zero related बहुत सारे प्रॉब्लम हमने ऑलरेडी इस चैनल पे अपलोड कर दिए हैं दोस्तों। अगर आप लोगों को कभी भी ज़रूरत हो तो आप लोग चेकआउट कर सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नया वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।